नमस्कार दोस्तों, मैं Kamlesh Shakya paper hacker YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं मनोविज्ञान बीए सेमेस्टर वन में एमसीक्यू बहुविकल्पीय प्रश्न। ये जो नंबर होते हैं, ये जो एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले नंबर होते हैं, क्वेश्चन ये पाँच आते हैं, ये ठोस नंबर होते हैं आपके लिए, तो ये आपको देखना बहुत ज़रूरी है। आइए देखते हैं, पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। साइकी तथा लोगस का अर्थ है, आपको बताना है साइकी तथा लोगस का अर्थ, ठीक है। दे रखा है मनोविज्ञान, आत्मा का विज्ञान, विज्ञान, मन का विज्ञान, ठीक है। तो आपको बताना है साइकी तथा लोगस का अर्थ, ठीक है। यहां पर साइकी का मतलब है आत्मा, यानी कि साइकी का अर्थ है आत्मा से, ठीक है। साइकी का अर्थ है आत्मा से, ठीक है। और लोगस का अर्थ है विज्ञान से, ठीक है। तो यहां पे कौन सा सही होगा? वाह, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान की प्राचीनतम परिभाषा थी। आपको देखना है कि मनोविज्ञान की प्राचीनतम परिभाषा थी कौन सी थी? चेतना के विज्ञान के रूप में, व्यवहार के विज्ञान के रूप में, आत्मा के विज्ञान के रूप में, मस्तिष्क के विज्ञान के रूप में। आपको बताना यह है कि मनोविज्ञान की प्राचीनतम परिभाषा क्या थी? सबसे पहले कौन सा विज्ञान आया था? मनोविज्ञान। सबसे पहले मनोविज्ञान आया था आत्मा का विज्ञान, ठीक है। इसको कौन लेके आया था? अरस्तु लेके आया था। तो यहां पर लिखा ना आत्मा का विज्ञान, ऑप्शन नंबर सा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम मनोविज्ञान को क्या माना गया? अब देखो वही क्वेश्चन है, सर्वप्रथम मनोविज्ञान को क्या माना गया? सबसे पहले मनोविज्ञान को क्या माना गया? ये देखो ऊपर अभी बताया था मैंने, ये वही क्वेश्चन है। आत्मा का विज्ञान, मस्तिष्क का विज्ञान, चेतना का विज्ञान, अवचेतना का विज्ञान। तो क्या माना गया? आत्मा का विज्ञान माना गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्लोट प्लेटो के अनुसार मनोविज्ञान है। प्लोट प्लेटो जो थे उन्होंने मनोविज्ञान को क्या माना था? ठीक है, तो प्लेटो ने मनोविज्ञान को माना था आ है मस्तिष्क का विज्ञान, वह है आत्मा का विज्ञान, चेतना का विज्ञान, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो प्लेटो ने क्या माना था? अरस्तु और प्लेटो लेके आते आत्मा का विज्ञान सबसे पहले, तो क्या माना था? आत्मा का विज्ञान। यहां दिया हुआ है वाह, राइट आंसर वाह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है।
मनोविज्ञान की परिभाषा का आधुनिक रूप है। मनोविज्ञान की परिभाषा का आधुनिक रूप है। मनोविज्ञान का सर्वोत्तम अर्थ क्या है? पूछा गया मनोविज्ञान का सर्वोत्तम अर्थ क्या है? तो मनोविज्ञान का सर्वोत्तम अर्थ है यहाँ पर व्यवहार का विज्ञान होगा, क्योंकि जो अभी प्राचीन अभी चल रहा है, जो वर्तमान समय में, वो क्या है? व्यवहार का विज्ञान है। तो व्यवहार का विज्ञान माना गया है, ठीक है। मनोविज्ञान आचरण तथा व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है। किसने कहा? ये बात किसने बोली है कि मनोविज्ञान आचरण तथा व्यवहार का विज्ञान है? ये बात किसने बोली है? ये बात बोली है आपके मैकडूगल। ऑप्शन नंबर साइज सही, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात है, मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है, यह परिभाषा किसकी है? देखो उसमें सबसे ज्यादा क्या पूछा जाता है, परिभाषाएं पूछी जाती है, यानी कि क्या है, व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है, यह परिभाषा किसकी है? ठीक है, तो यह परिभाषा है आपके स्किनर महोदय की, ठीक है। किसका? व्यवहार और अनुभव का विज्ञान, ये बोला है स्किनर ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा है कि मनोविज्ञान मानव व्यवहार तथा मानव संबंधों का अध्ययन है? यह बात किसने बोली है कि मनोविज्ञान मानव व्यवहार तथा मानव संबंधों का अध्ययन है? तो यह बात बोली है क्रो एंड क्रो, ये दो थे हस्बैंड वाइफ, यानी कि पति पत्नी थे, क्रो एंड क्रो इन्होंने बोली है। तो आपको लगा आना क्रो एंड क्रो। अगला क्वेश्चन है, सबसे पहले मनोविज्ञान में ने अपनी आत्मा का त्याग किया, यानी क्या है, मनोविज्ञान ने क्या आत्मा का त्याग किया, सबसे पहले आत्मा का विज्ञान आया था तो उसका त्याग किया, उसको नकार दिया गया। फिर उसने अपने मस्तिष्क का त्याग किया, मन का विज्ञान आया था, मस्तिष्क का त्याग किया, ठीक है। उसके बाद चेतना का त्याग किया, चेतना को भी, चेतना के विज्ञान को भी नकार दिया, ठीक है। अब वह विज्ञान, अब वह व्यवहार की विधि को स्वीकार करता है। वह क्या है, व्यवहार की विधि को स्वीकार करता है। ये बात किसने बोली है? Option number A Skinner, B Pestalozzi, Woodworth, Watson. तो सबसे व्यवहार के विज्ञान को कौन लेके आया था? व्यवहार के विज्ञान कौन सा? नाइन। तो इसमें कौन है? Woodworth. Is the right answer. इन्होंने ये बोला था कि मनोविज्ञान ने सबसे पहले अपनी आत्मा का त्याग किया, फिर मस्तिष्क का त्याग किया, चेतना का त्याग किया, आज वो व्यवहार का विज्ञान बना बैठा है, ठीक है। ये बात बोली थी वुडवर्थ ने।
अगला क्वेश्चन है, टेन नंबर है, व्यवहार के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत से कौन संबंधित है? यानी व्यवहार के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत से कौन संबंधित है? आ मैकडूगल, वा थार्नडाइक, सा स्किनर, दा कोहलर। तो कौन है? मैकडूगल। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बिहेवियर नामक पुस्तक के लेखक हैं। बिहेवियर मतलब व्यवहार, व्यवहार नामक पुस्तक के लेखक कौन है? कौन है? वाटसन, वाटसन। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, डिक्शनरी ऑफ साइकोलॉजी पुस्तक किसने लिखी है? डिक्शनरी ऑफ साइकोलॉजी पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये बताना है आपको, Thorndike, B Balock, James Drever, Frank. तो ये लिखी गई है जेम्स ड्रेवर के द्वारा, आपको ये लगा के आना है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला है, विश्व में मनोविज्ञान की प्रयोगशाला सर्वप्रथम कहाँ स्थापित की गई? ये मैंने आपको बताया था, ये जब चेतना का विज्ञान आया था, विलियम वुंट और विलियम जेम्स लाए थे, तो यही इन्होंने ही मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला का की स्थापना की, विलियम वुंट और विलियम जेम्स। ठीक है। तो इसमें हाँ, तो इसमें पूछा यह है कि कहाँ स्थापित की गई थी? तो इसकी जो प्रथम प्रयोगशाला थी वो लिपजिंग शहर में स्थापित की थी, लिपजिंग। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला किसने स्थापित की? ठीक है, तो आपको मैं इससे पहले बता चुका हूं, इससे ऊपर वाले क्वेश्चन में ये है विलियम वुंट हो जाएगा, विलियम वुंट ने की थी, कौन से? लिपजिंग शहर में की थी। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला कब स्थापित की गई? कभी-कभी आपसे सन भी पूछ लेता है, तो ये मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला कब स्थापित की गई? ये की गई है आपकी सत्रह सौ उनासी ईस्वी में। ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, भारतवर्ष में मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला कहाँ स्थापित की गई? अब देखो भारत में पूछा है, भारत में मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला कहाँ स्थापित की गई है? कोलकाता, नई दिल्ली, मुंबई, चेन्नई। राइट आंसर हो जाएगा आपका कोलकाता में स्थापित की गई है। आपको रट लेना ही रट भारतवर्ष में, ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान निम्नलिखित में से किसका अध्ययन करता है? ठीक है, आ गया। मनोविज्ञान किसका अध्ययन करता है? अभी किसका अध्ययन करता है? आपको देखना है। अब दिया हुआ है व्यवहार का, आत्मा का, मानव शरीर का, चेतना का। तो किसका अध्ययन करता है व्यवहार? वो मनोविज्ञान। मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन करता है, ठीक है। ऑप्शन इसका हो जाएगा आ सही, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं मनोविज्ञान की विधियों के बारे में एमसीक्यू, ठीक है। तो देखते हैं मनोविज्ञान की आत्मनिष्ठ विधि है, ठीक है। मनोविज्ञान की आत्मनिष्ठ विधि है प्रयोगशाला विधि, प्रश्नावली विधि, अंतर्दर्शन विधि, जीवन इतिहास विधि। तो मनोविज्ञान के अंदर का ही तो अध्ययन किया जाता है, व्यवहार, अंदर के व्यवहार को तो जाना जाता है। क्या है तो क्या हो जाएगा? अंतर्दर्शन विधि हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अपनी आत्मा में देखना अंतर्निरीक्षण है, किसने कहा है? यानी कि क्या है, अपनी आत्मा में देखना अंतर्निरीक्षण है, यह बात किसने बोली है? पहला ऑप्शन है लॉक, स्किनर, एंजल, रायबर्न। तो इसका आंसर हो जाएगा रेंज, एंजल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्दर्शन विधि में किसका निरीक्षण किया जाता है? ठीक है, अंतर्दर्शन विधि में किसका निरीक्षण किया जाता है? अंतर्दर्शन जो विधि है उसमें किसका निरीक्षण किया जाता है? दे रखा है दूसरों का, अगला है स्वयं का, अगला है पशुओं का, पक्षियों का। तो अंतर्दर्शन विधि में किसका अध्ययन किया जाता है? स्वयं का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन बा सही हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, विज्ञान की वस्तुनिष्ठ विधि है, यानी क्या है? मनोविज्ञान की वस्तुनिष्ठ विधि क्या है, ये आपसे पूछा गया है। मनोविज्ञान की वस्तुनिष्ठ विधि के बारे में आपसे पूछा गया है। क्या दे रखा है? प्रयोगात्मक विधि, जीवन इतिहास विधि, साक्षात्कार विधि, उपरोक्त सभी। तो इसमें क्या हो जाए? मनोविज्ञान की प्रयोगात्मक वस्तुनिष्ठ विधि कौन कौन सी हो जाएंगी? प्रयोगात्मक विधि भी होगी, जीवन इतिहास भी होगी, साक्षात्कार भी होगी। तो ऑप्शन दा सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पूर्व निर्धारित दशाओं में मानवीय व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, ये बात किसने बोली है, किसमें बोली जाती है? ठीक है, तो पूर्व निर्धारित दशाओं में मानवीय व्यवहार का अध्ययन करना क्या कहलाता है, एक प्रकार से ये बात आपसे पूछी गई है। तो इसमें बोल अवलो आ है अवलोकन विधि, वह है जीवन इतिहास विधि, उपरा उपचारात्मक विधि, प्रयोगात्मक विधि। अच्छा, क्या है, हम प्रयोग के द्वारा ही तो किसी के व्यवहार में किसी के व्यवहार के बारे में जान सकते हैं, उस पर अध्ययन कर सकते हैं। तो क्या होगा? प्रयोगात्मक विधि, ऑप्शन दा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका है, क्वेश्चन नंबर है अगला सिक्स, सिक्स क्वेश्चन आपका है, प्रयोगात्मक विधि में कितने चर होते हैं? वेरिएबल। प्रयोगात्मक विधि में कितने चर होते हैं? तो प्रयोगात्मक विधि में दोस्तों क्या दे रखा है? दो, तीन, चार, पांच। तो प्रयोगात्मक विधि में कितने चर होते हैं? प्रयोगात्मक विधि में, में तीन चर होते हैं। ऑप्शन बा आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रयोग विधि में अंतर्दर्शन रिपोर्ट किससे ली जाती है? प्रयोग विधि में अंतर्दर्शन रिपोर्ट किससे ली जाती है? तो प्रयोजकर्ता से, प्रयोज्य से, निरीक्षण से, उपरोक्त सभी से। तो इससे नहीं ली जाती है, इससे भी नहीं ली जाती है, तो ये तो होगा ही नहीं, ये सही होगा प्रयोज्य विधि से। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर आठ है, मनोविज्ञान की प्रयोगशाला विधि का जनक कौन है? देखो प्रयोगशाला विधि का जनक सबसे पहली प्रयोगशाला विलियम वुंट ने लिपिंग में स्थापित की थी, ठीक है, तो जनक भी उन्हीं को माना जाएगा। इसमें देखो वुंट है, हाँ सा वुंट, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। वुंट ने की थी प्रथम प्रयोगशाला स्थापित, इसीलिए उनको जनक भी, जनक की उपाधि दी गई, ठीक है। निरीक्षण विधि में किसका अधिक प्रयोग किया जाता है? आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन में, निरीक्षण विधि में किसका अधिक प्रयोग किया जाता है? तो दे रखा है कानों का, वाणी का, नेत्रों का, उपरोक्त सभी का। निरीक्षण, निरीक्षण कैसे करते हैं हम? किसी के बारे में देख के ही तो निरीक्षण करते हैं, सबसे ज्यादा प्रयोग देख के ही तो करते हैं, तो सबसे ज्यादा प्रयोग देख के किया जाता है, इसलिए इसमें हो जाएगा नेत्रों का, आंखों से देखते हैं ना, तो नेत्रों का हो जाएगा सा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला जो पार्ट है अवधान तथा प्रत्यक्षीकरण के बारे में, बहुत विकल्पी है, ठीक है। तो देखते हैं क्या दे रखा। अवधान मस्तिष्क की शक्ति ना होकर संपूर्ण रूप से मस्तिष्क की क्रिया या अभिवृत्ति है। अभिधान, अवधान यानी कि क्या है, मस्तिष्क की शक्ति ना होकर संपूर्ण रूप से मस्तिष्क की क्रिया या अभिवृत्ति है। ये बात किसने बोली है? तो ये बात बोली है, किसने बोली है? रास ने बोली है, या स्टाउट ने बोली है, या वैलेंटाइन ने बोली है, या मन ने बोली है? तो किसने बोली है? वैलेंटाइन ने बोली है। आपको सा लगा के आ जाना है। अगला क्वेश्चन है, यह परिभाषा किसने दी है? किसी दूसरी वस्तु के बजाय एक ही वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है। यानी कि किसी दूसरी वस्तु पर नहीं कर सकते, उसके बजाय एक ही वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण, एक ही वस्तु पर चेतना का केंद्री केंद्र होना, यानी अध्ययन करना, जानना, उसका अवधान है एक ही जगह पर, ठीक है। तो ये बात किसने बोली है आपसे, ये परिभाषा किसने दी है आपसे, ये पूछ रहा है। तो ये परिभाषा दी है डम्बिल ने, दा आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन ऐच्छिक अवधान को प्रभावित नहीं करता? आपसे पूछ रहा है कौन ऐच्छिक अवधान को प्रभावित नहीं करता? संकल्प शक्ति, शारीरिक शक्ति, उद्देश्य, सामाजिक संतुलन। आपको बताना है, जल्दी बताइएगा क्या होगा? सामाजिक संतुलन होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अवधान की आंतरिक दशा कौन सी है? अवधान की आंतरिक दशा कौन सी है? तो लक्ष्य है, गति है, या आकार है, या तीव्रता है, तो आपका क्या हो जाएगा? लक्ष्य है, अवधान की आंतरिक गति। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी अवधान की आंतरिक दशा नहीं है? उसमें पूछा था कौन सी है, इसमें पूछा है कौन सी नहीं है। आदत, उद्देश्य, लक्ष्य, उद्दीपन में गति, अतीत, अनुभव। ठीक है, देखो उद्दीपन में गति नहीं है, क्यों? क्योंकि अगर उद्दीपन में गति होगी तो क्रिया जल्दी से नहीं हो पाएगी, क्रिया के प्रति, सॉरी, क्रिया के प्रति हम जागरूक होंगे। अवधान की बाह्य दशा कौन सी है? अब देखो अवधान की बाह्य दशा पूछ लिया है कौन सी है, तो अवधान की बाह्य दशा है विषमता, ऑप्शन नंबर सा इज राइट. ठीक है, अब दे रखा है अगला क्वेश्चन, पूछ रहा है निम्नलिखित में से भ्रम क्या है? क्या पूछ रहा है कि भ्रम। अब देखो भ्रम क्या है? उद्दीपन की अनुपस्थिति में संवेदना की अनुभूति, क्या ये भ्रम है? उद्दीपक का अशुद्ध प्रत्यक्षीकरण, क्या ये भ्रम है? गलत प्रकार का विश्वास, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपका हो जाएगा उद्दीपक का अशुद्ध प्रत्यक्षीकरण करना। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्षात्मक संगठन का नियम है? कौन सा प्रत्यक्षात्मक संगठन का नियम है? समीपता, समानता, आच्छादन, उपरोक्त सभी। समीपता भी होगा, समानता भी होगा, आच्छादन भी होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? दा, उपरोक्त सभी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, प्रत्यक्षीकरण के संगठन के नियम मनोविज्ञान के किस संप्रदाय की देन है? प्रत्यक्षीकरण के संगठन के नियम मनोविज्ञान के किस संप्रदाय की देन है? यानी प्रत्यक्षीकरण किस संप्रदाय संप्रदाय के द्वारा किया जाता है? ठीक है, तो संरचनावाद, गेस्टाल्टवाद, प्रकार्यवाद, व्यवहारवाद किसके द्वारा किया जाता है? यहाँ पे आपका किया जाता है गेस्टाल्टवाद, गेस्टाल्टवाद संप्रदाय। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे एमसीक्यू के साथ। और।